अब हम कर लेते हैं अपने कोश्चन की प्रैक्टिस वर्कशीट फिल ब्लैंक्स विद दा हेलप आफ एडवर्ब कौन-कौन से डिग्री अफर्मेशन और निगेशन इन एडवर्बों के माध्यम से ही हम इसे हमें यहां पर यह फिलिंग दी ब्लैंक्स करनी है तो बच्चो सबसे पहले हमें यह मालूम होना चाहिए कि अडवर्ब आफ डिग्री क्या है अफर्मेशन क्या है और निगेशन क्या है जैसा कि मैं बता चुकी हूँ पहले वीडियो में कि डिग्री कौन्टिटी की बात पता चलती है कितनी मात्रा में काब हुआ अफर्मेशन में स्विकरात्म बात प्रकट होती है और निगेशन में निगेटिव बात यानि एडवर्ब आफ निगेशन तो इस तरीके से इन तीनों को अगर आपने थोड़ा सा भी अगर आप भूल रहे हो तो फिर से वीडियो को देख लीजिए और फिर अच्छे से एक एक्सरसाइज के लावा आपको फाइनल वर्कशीट भी बहुत बढ़िया मिलेगी लेकिन इससे पहले यहां पर हम कर लेते हैं अब यहां पर आपको देखना है कि क्या भरा जाएगा दूसरा है डैस ही इस राइट यहां पर कौन सा अप एडवर्ब भरेंगे सी लाइव औ जो बहुत ही छोटी है लेकिन आपके लिए प्रक्टिस के लिए इन तीनों टाइप के जो हमारे एडवर्ब है उनके लिए आपके लिए है यह तो इस तरह किसे इसको आप करिएगा बच्चो और अच्छे से समझ लीजेगा पहले वीडियो से फिर करिएगा बच्चो जो एडवर्ब होते हैं वह सबसे पहले आते हैं वाकि में प्रष्ट पुछने का काम करते हैं तो इरही को हमें भरना है और बहुत ही सिंपिल है सबसे पहले डैस आर यू गूइंग नाओ यह तो बहुत जल्दी पहचान गयों क्यों कुश्ट मार्क भी लगा हुआ है यहा यहां पर आपको भरना है तो इस तरीके से आप यहां पर फिलिंदी ब्लैंस करेंगे हैल पाप दी रिलेटिव एंट्रोगेटिव एडवर्ब खुब अच्छे से बच्चों समझे पढ़िए पढ़िए पढ़ाई को बोजना लीजिए टेंशन मत लीजिए आराम से रिलेक करना ना भूलिये बच्चों थैंक यू